नमस्कार दोस्तों, आज हम देखते हैं म्यूचुअल फंड के दो रिटर्न्स, टाइम वेटेड रिटर्न और मनी वेटेड रिटर्न। ठीक है, तो ये दो दो रिटर्न होते हैं और ये दोनों अलग-अलग काम के लिए निकाले जाते हैं और ये दोनों म्यूचुअल फंड का असेसमेंट करने के लिए निकाले जाते हैं। लेकिन एक जो होता है वो इंडिविजुअल इन्वेस्टर के लिए होता है और दूसरा जो होता है वो फंड एज ए टोटल में होता है, यानी फंड का पूरे फंड का परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस देखना है तो दूसरा होता है। ठीक है, तो ये अगर आपको वीडियो समझना है तो आपको I R R versus C C A G R topic जो है वो समझना पड़ेगा और ये कंसेप्ट क्लियरिंग वीडियो है, यहाँ पर कोई कैलकुलेशन नहीं है। तो समझ लेते हैं अभी मनी वेटेड रिटर्न्स और टाइम वेटेड रिटर्न्स के बारे में। तो सबसे पहले ये दोनों भी क्या करते हैं, हमें रेट ऑफ रिटर्न्स ही बताते हैं। बस मनी वेटेड जो होता है वो हमारे इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट का रेट ऑफ रिटर्न बताता है और टाइम वेटेड जो रिटर्न होता है वो हमारे पूरे फंड का बताता है। ठीक है, तो <clears throat> यहाँ पर मनी वेटेड नाम है तो यहाँ पर सारा वेटेज मनी साइज़ को और उसके ऑर्डर को दिया जाता है। ठीक है, अगर आपको इसको समझना है तो आईआरआर का जो फंक्शन होता है वो याद कीजिए, मैंने काफ़ी सारे वीडियो बनाए आईआरआर के ऊपर। तो अगर आप देखोगे कि जैसे ही कैश फ्लो जल्दी जल्दी आते हैं, बड़े कैश फ्लो जल्दी आते हैं, तो हमारा आईआरआर का रेट अच्छा आता है। यानी हमारा जो ऑर्डर होता है और जो साइज़ होता है वो बहुत मैटर करता है आईआरआर के रेट में। ठीक है, वेयरएज जो सीएजीआर होता है वहाँ पर क्या है कि आ, सभी जो आपके अमाउंट और पीरियड होगा उसको समान वेटेज होता है, तो फिर उसमें कोई ऑर्डर जो होता है वो मायने रखता नहीं है। लेकिन सब सभी को इक्वल वेटेज दिया जाता है, सभी टाइमिंग को इक्वल वेटेज दिया जाता है। और यहाँ पर अर्लियर जो टाइमिंग होता है और मनी साइज होता है उसको ज़्यादा वेटेज होता है। ठीक है, और एक्सेल में हम आईआरआर फंक्शन के द्वारा मनी वेटेज निकालते हैं और अगर टाइम वेटेज रिटर्न निकालना है तो हम आरआरआई और रेट फंक्शन से निकाल सकते हैं। ठीक है, मेथोडोलॉजी जो आईआरआर की मेथड मेथड होता है आपका, जो एनपीवी करते हैं हम, यानी जो एनपीवी का कैलकुलेशन नेट प्रेजेंट वैल्यू का जो मेथोडोलॉजी है वही वही मेथोडोलॉजी यहाँ पर इस्तेमाल होती है, क्योंकि फंक्शन ही वो इस्तेमाल होता है। ठीक है, और यहाँ इसकी मेथोडोलॉजी सी ए जी आर यानी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट और जियो मीन की होती है। ठीक है, और ये कब कब इस्तेमाल करना है, जब आपके कंटिन्यूस कैश फ्लोज होते हैं, कैश इनफ्लोज आउटफ्लोज वगैरह होते हैं, यानी मंथली एसआईपी होती है या क्वार्टरली एसआईपी होती है, तब यानी जब आप एसआईपी के द्वारा इन्वेस्ट करते हो तब आप मनी वेटेड रिटर्न्स निकालते हो। और ये कब निकालते हो? जब आपको इंटर पोर्टफोलियो कंपैरिजन करना होता है या सिर्फ मैथमेटिकल रिटर्न आपको पता करना होता है, तब आप ये रिटर्न निकालते हो। इंटर पोर्टफोलियो कि आपके आईसीआईसीआई के फंड ने कितना रिटर्न दिया, रिटर्न दिया वर्सेस बिरला के फंड ने कितना रिटर्न दिया, ऐसा आपको जब इंटर पोर्टफोलियो कंपैरिजन करना होता है तब आप ये वाला फंक्शन इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। और कौन करता है? जो मनी वेटेड रिटर्न होता है वो रिटेल और इंडिविजुअल इन्वेस्ट या इन्वेस्टर के लिए होता है, और जो टाइम वेटेड रिटर्न होता है ये fund manager, analyst, mutual fund के सेल्स वाले, सेल्स टीम वाले, इनके लिए होता है, ठीक है। वैसे तो कोई भी निकाल सकता है, दोनों में ऐसा कोई ये नहीं है, कोई भी रेट कोई भी निकाल सकता है। और ये बताता क्या है आपको, ये आपके इंडिविजुअल एसआईपी का इन्वेस्टमेंट का क्या हाल है, क्या ग्रोथ रेट है, क्या डी ग्रोथ रेट है, ये बताता है मनी वेटेड रिटर्न। और जो टाइम वेटेड रिटर्न है ये टोटल फंड का ग्रोथ रेट बताता है, यानी आईसीआईसीआई का कोई फंड है उसने दस परसेंट सी ए जी आर दिया है और आपको कितना मिला है इंडिविजुअल, वो आपका एसआईपी का टोटल आपको बता देगा, ठीक है। तो वो आपको आईआरआर रेट आपका बता देगा, ठीक है। तो मुझे सात परसेंट आईआरआर रेट आया है मेरा, तो इस प्रकार से उसका एनालिसिस होता है। तो हमारे पास इसके वीडियो है क्या? बिल्कुल है हमारे पास, आ, दोनों के वीडियो है, एक्स I R R के भी है एस I P के लिए और सी ए जी आर के भी, तो दो चार वीडियो हमारे पास है ही, तो आप वो दोनों जाके देख सकते हो, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि मैं थोड़ा सा आपको मनी वेटेड क्या है और टाइम वेटेड रिटर्न क्या है और उसे कब निकालना है ये समझाने में कामयाब रहा होऊंगा, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।